आज हम एन सी क्वेश्चंस करने जा रहे हैं acid base and salt के। तो फर्स्ट क्वेश्चन इस तरह से है कि तुम्हारे पास तीन टेस्ट ट्यूब्स हैं। तीन टेस्ट ट्यूब में पहली टेस्ट ट्यूब के अंदर डिस्टिल वाटर है मतलब प्योर वाटर, ठीक है, और सेकंड टेस्ट ट्यूब में एसिडिक सॉल्यूशन है और थर्ड टेस्ट ट्यूब में बेसिक सॉल्यूशन है। केवल अगर आपके पास रेड लिटमस पेपर अवेलेबल हो तो किस तरह आप पता कर पाएंगे कि किस टेस्ट ट्यूब में क्या है, क्योंकि हमें कुछ नहीं पता कि तीनों में से किसके अंदर एसिड है, किसके अंदर बेस है और किसके अंदर डिस्टिल वाटर है, मतलब प्योर वाटर है। तो हम आइडेंटिफाई कर पाएंगे इसे रेड लिटमस पेपर से इस तरह से कि हम रेड लिटमस पेपर के कलर चेंज को देखेंगे। अगर रेड लिटमस पेपर चेंज हो जाए ब्लू कलर में तो सॉल्यूशन बेसिक होगा, क्योंकि हमें पता है अगर रेड जो है ब्लू में चेंज हो जाता है तो वो हमारा कैसा कलर होता है, मतलब रेड अगर ब्लू में चेंज हो जाता है तो वो हमारा सॉल्यूशन क्या होता है, बेसिक होता है। तो तीनों टेस्ट ट्यूब में एक एक करके पहले हम क्या डालेंगे, रेड लिटमस पेपर डालेंगे। जिस टेस्ट ट्यूब में वो उसका कलर चेंज हो जाता है तो वो सॉल्यूशन बेसिक है, अब उसे अलग रख देंगे। अगर रेड लिटमस पेपर रेड में ही रहे, ठीक है, तो सॉल्यूशन क्या है, एसिडिक है। और तुम्हारा अगर कोई ऑब्जर्व ही ना हो कोई कलर तो वो डिस्टिल वाटर होता है। अब दही और जो खट्टे सब्सटेंस हैं, मतलब सोर सब्सटेंस, उसको ब्रास और कॉपर के वेजल में क्यों नहीं रखते? Curd and sour sour food जो है उसके अंदर एसिड्स होते हैं, ये एसिडिक सब्सटेंस मेटल के साथ कंबाइन होते हैं और ये जो रिएक्शन है फूड को पॉइजन कर देती है, जिसकी वजह से जो लोगों की हेल्थ है वो डैमेज हो सकती है। इसीलिए, ठीक है, ताकि लोगों की हेल्थ डैमेज ना हो, फूड पॉइजन ना हो, तो हम कर्ड और सोर सब्सटेंस को ब्रास और कॉपर के वेजल में नहीं रखते। कौन सी गैस लिबरेट होती है जब एसिड रिएक्ट करते हैं मेटल से? तो हम पढ़ चुके हैं जब मेटल एसिड से रिएक्ट करता है उसकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ हैं एसिड की, तो सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस देता है। तो कौन सी गैस रिलीज होती है, हाइड्रोजन गैस। अब how will you test the presence of this gas, इसमें दे नहीं रखा, कोई बात नहीं। अब एक मेटल कंपाउंड ए है जो रिएक्ट करता है डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड से और एफरवेस गैस प्रोड्यूस करता है, और एफरवेस गैस हमें पता है सी ओ टू प्रोड्यूस करता है, तो इसका मतलब प्रोडक्ट में हमारी सी ओ टू निकल रही है। और जो गैस इवॉल्व है, यहाँ से भी समझ गए, वो जलती हुई कैंडल को बुझा देती है, वो भी कार्बन डाइऑक्साइड है। तो यहाँ से अब पता चल रहा है कि सी ओ टू प्रोडक्ट में है। तो एक मेटल रिएक्ट कर रहा है डाइल्यूट एच सी एल से, तो प्रोडक्ट में हम और रिएक्टेंट में हमने एच सी एल लिया है। अब कौन सा मेटल रिएक्ट कर रहा है ये हमें पता होना चाहिए। तो एक बैलेंस केमिकल रिएक्शन लिखनी है। अगर एक कंपाउंड फॉर्म होगा कैल्शियम क्लोराइड, तो बोल रहा है प्रोडक्ट में सी ए सी एल टू बनता है, तो हमें गिवन है रिएक्टेंट में एच सी एल है, प्रोडक्ट में सी ए सी एल टू मिलता है और सी ओ टू मिलता है, ठीक है। और हमें पता है जब सी ओ टू मिलता है साथ में वाटर भी मिलता है, क्योंकि ये रिएक्शन केमिकल रिएक्शन होती है, क्योंकि हमने पढ़ा है कि जो मेटल कार्बोनेट है वो एसिड से रिएक्ट कराकर, क्योंकि सी ए सी ओ थ्री हमें खोजना है क्या है ये, तो जो मेटल कार्बोनेट होता है एसिड से रिएक्ट करा के क्या देता है? सॉल्ट देता है, कार्बन डाइऑक्साइड देता है, वाटर देता है, ठीक है। तो हमने एच सी एल के साथ क्या ले लिया? C A C O three, calcium carbonate, क्योंकि प्रोडक्ट में हमें C A C L two मिल रहा था, तो कोई जो कंपाउंड है वो कैल्शियम का ही होगा और कार्बोनेट होगा। तो C A C L two plus C O two और एच टू ओ देता है। तो सिंपल सी ये रिएक्शन हो गई। ये उसको फिर बैलेंस कर रखा है हमने, सॉलिड है तो सॉलिड ले रखा है, और पानी डाइल्यूट है मतलब उसके अंदर वाटर है तो उसको एक्वस ले रखा है, और सिंपल सी ओ टू है तो गैस ले रखा है, और एच टू ओ है तो लिक्विड ले रखा है। अब S C L H N O three क्यों एसिडिक करेक्टर दिखाते हैं एक्वस सॉल्यूशन में, लेकिन ग्लूकोज और एल्कोहल नहीं दिखाते, ठीक है। तो हमने पढ़ा था एसिड की डिफाइन क्या होती है, उसको जब हम पानी में मिलाते हैं तो एच पॉजिटिव आयन रिलीज़ करते हैं। तो रिलीज़ करना एच पॉजिटिव आयन का वाटर के अंदर कंपाउंड को एसिडिक बनाता है या बेसिक बनाता है? एसिड ऐसे सब्सटेंस है जिस वो क्या होते हैं, पानी में घुलने के बाद हाइड्रोजन आयन रिलीज़ करते हैं, मतलब एच पॉजिटिव आयन। तो कुछ कंपाउंड एसिडिक करेक्टर दिखाते हैं क्योंकि वो एक्वस सॉल्यूशन में रिलीज़ कर देते हैं एच पॉजिटिव आयन। तो एच सी एल और एच एन ओ थ्री दोनों क्या है, एच पॉजिटिव आयन को रिलीज़ कर देते हैं जब उसको पानी में मिलाते हैं। लेकिन अगर हम बात करें ग्लूकोज की C six H twelve O six की, या फिर एल्कोहल की C two H five O H की, इनके अंदर हाइड्रोजन एलिमेंट नहीं होता, ठीक है। इसका मतलब क्या है, वैसे तो इनके अंदर हाइड्रोजन आ रहा है, ठीक है, but they do not show signs of acidic character. Sorry, इन्होंने लिखा है do contain hydrogen element, इसमें हाइड्रोजन एलिमेंट होता है लेकिन ये एसिडिक नेचर नहीं दिखाते। एसिडिक नेचर नहीं दिखाने का क्या मतलब है कि जब इनको पानी में घोलोगे तो ये एच पॉजिटिव आयन नहीं देंगे, तो ये सेपरेट नहीं होते, हाइड्रोजन आयन नहीं देते जब इन्हें पानी में घोलते हैं। और जब हाइड्रोजन आयन ही नहीं देंगे पानी में घुलने के बाद तो इनकी जो डेफिनेशन है एसिड की वो क्या हो गई, वो गलत हो गई, इसलिए एसिडिक करेक्टर नहीं दिखाते। एक्वस सॉल्यूशन एसिड के क्यों कंडक्ट करते हैं इलेक्ट्रिसिटी? कोई भी जो सॉल्यूशन होता है एक्वस माने जो वाटर के अंदर है, तो वो कब कंडक्ट करता है इलेक्ट्रिसिटी? जब उस, जब उसके अंदर आयंस होते हैं। तो जो चार्ज पार्टिकल हैं वो रेस्पॉन्सिबल होते हैं इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करने के लिए एसिड में। ये चार्ज पार्टिकल को आयन बोलते हैं, और जो रीज़न बिहाइंड है वो क्या है, इलेक्ट्रिसिटी इन एन एसिड, ठीक है। तो इसीलिए क्योंकि उसके अंदर चार्ज पार्टिकल्स होते हैं और चार्ज पार्टिकल की वजह से क्या होता है, हमारा करंट फ्लो होता है। Why does dry H C L gas not change the colour of dry litmus paper? जो सूखी एच सी एल गैस है, ड्राई एच सी एल का मतलब है उसमें पानी नहीं है, वो कलर क्यों नहीं चेंज करती ड्राई लिटमस पेपर का? तो H C L H positive ion नहीं देती क्योंकि वो शो नहीं करती एसिडिक बिहेवियर, और कलर लिटमस पेपर का सेम रहता है, ठीक है ना। मेन एच सी एल नहीं, ड्राई एच सी एल, क्योंकि ड्राई क्या है, सूखी है। अब जब सूखी होगी उसमें वाटर नहीं होगा तो वो एक्वस नहीं होगी, मतलब एक सॉल्यूशन फॉर्म में नहीं होगी। अब जब सॉल्यूशन फॉर्म में नहीं होगी तो वो आयन भी रिलीज़ नहीं करेगी। अगर क्या होता है, ये ड्राई नहीं होती तब तो हम कह सकते थे, क्योंकि एच सी एल क्या है, हमारा एक एसिड होता है स्ट्रॉन्ग, तो वो एच पॉजिटिव आयन पानी में रिलीज़ कर देता, लेकिन ड्राई एच सी एल कभी नहीं करेगा।
अब ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, जब हम डाइल्यूट करेंगे एसिड को तो क्यों रिकमेंड किया जाता है कि एसिड को हम पानी में मिलाएँ, पानी को एसिड में ना मिलाएँ? तो जब हम डाइल्यूशन करते हैं एसिड का तो ये रिकमेंड किया जाता है एसिड को पानी में मिलाएँ, पानी को एसिड में ना मिलाएँ, क्योंकि अगर पानी को मिलाते हैं कंसनट्रेटेड एसिड में तो बहुत सारी हीट रिलीज़ होती है, जिसकी वजह से क्या हो सकता है, एक्सप्लोजन हो सकता है, एसिड बर्न हो सकता है हमारे फेस पर, क्योंकि वो उछल के सॉल्यूशन हमारे मुंह पर आ सकता है, हमारे कपड़ों पर आ सकता है, हमारी बॉडी पार्ट्स पर आ सकता है। इसीलिए सेफ़ रहता है कि हम एसिड को पानी में मिला पानी में मिलाएं, पानी को एसिड में ना मिलाएं, क्योंकि पानी को एसिड में मिलाने से बहुत सारी हीट रिलीज़ होगी, एक्सप्लोजन हो सकता है, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। जो कंसनट्रेशन है, अगला क्वेश्चन है S three O positive ion की, वो कैसे अफेक्ट होती है जब एसिड को डाइल्यूट करते हैं, ठीक है। एसिड जब एसिड को डाइल्यूट करने का क्या मतलब है, जब एसिड को तुम पानी में मिलाओगे, क्योंकि पानी को तो एसिड में मिला नहीं सकते, अभी पढ़ा था ऊपर, डाइल्यूशन मतलब उसमें बस पानी मिलाना है एक तरह से। तो जब एसिड को पानी में मिलाओगे तो fixed amount of hydronium ion जो होंगे फिक्स्ड वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन में होंगे, ठीक है, क्योंकि जितना पानी जितना एसिड मिलाओगे उतने हिसाब से ही हमारे एच पॉजिटिव आयन होंगे। अगर हम डाइल्यूट करेंगे hydronium ion per volume of solution decrease, तो हाइड्रोजन आयन जो है कंसंट्रेशन क्या होगी, वो भी डिक्रीज हो जाएगी। तो अगर H positive ion per unit volume घटेगा, ठीक है, एच पॉजिटिव मान लो एच थ्री पॉजिटिव एक ही बात है, तो हाइड्रोनियम आयन की जो मात्रा है वो भी घटेगी, ठीक है ना। कंसंट्रेशन है एक तरह से, अगर वो पर यूनिट वॉल्यूम घटेगा जो हाइड्रोनियम आयन है, मतलब एच पॉजिटिव आयन या कह सकते हैं एच थ्री पॉजिटिव आयन, अगर वो घटेगा तो हाइड्रोनियम आयन की कंसंट्रेशन भी क्या होगी, घटेगी। किस तरह से कंसंट्रेशन हाइड्रोक्साइड आयन की इफेक्ट होती है, जब बेस मिलाते हैं उसके अंदर, तो जब बेस को मिलाते हैं एन ए ओ एच के अंदर, ठीक है, मतलब सोडियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन के अंदर, तो हाइड्रोक्साइड आयन इंक्रीज होते हैं, ठीक है ना, क्योंकि जब बेस मिलाओगे तो सिंपल सी बात है ओ एच नेगेटिव आयन उसमें होंगे तो वो इंक्रीज होंगे, लेकिन एक पॉइंट पे वो सैचुरेशन पे पहुंच जाएंगे, मतलब और नहीं बढ़ेंगे। सैचुरेशन के बाद हाइड्रोक्साइड आयन जो है उसका कोई इफेक्ट नहीं होगा, चाहे कितना भी बेस डाल लें। तो बेस डालने पर क्या होगा, ओ एच नेगेटिव आयन बढ़ेंगे, लेकिन एक टाइम ऐसा आएगा कि कितना भी बेस मिला लो वो नहीं बढ़ेंगे, तो वो सैचुरेट हो जाएंगे। तो बस ये है इफेक्ट। अब तुम्हारे पास दो सॉल्यूशन है, एक ए और एक बी। पी एच जो है सॉल्यूशन ए का सिक्स है और पी एच सॉल्यूशन बी का एट है। तो कौन सा सॉल्यूशन में ज़्यादा हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन है? तो ज़्यादा हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन होते हैं एसिड में, और एसिड कौन सा होता है जिसकी पी एच वैल्यू सेवन से कम होती है। तो सॉल्यूशन ए क्या है, सिक्स है, P H value less than seven है, तो वो उसमें हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन होंगे। दोनों में से कौन एसिडिक है, एसिडिक कौन है, ए वाला, और कौन सा बेसिक है, बी वाला।
क्या इफ़ेक्ट होगा एच पॉजिटिव आयन की कंसंट्रेशन पर? ठीक है, एच पॉजिटिव आयन की कंसंट्रेशन का मतलब उसकी मात्रा का सॉल्यूशन के नेचर पर, मतलब सॉल्यूशन पे क्या प्रभाव पड़ेगा। तो हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन डिसाइड करता है नेचर ऑफ सॉल्यूशन। अगर हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन को बढ़ा दोगे तो सिंपल सी बात है एसिडिक हो जाएगा, क्योंकि एसिडिक की क्या होती है, हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन ज़्यादा होती है। और अगर हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन बढ़ा दोगे, ठीक है, मतलब घटा दोगे तो वो बेसिक हो जाएगा, क्योंकि एसिड की एच पॉजिटिव आयन क्या, एच पॉजिटिव आयन की जो कंसंट्रेशन होती है वो ज़्यादा होती है। तो अगर एच पॉजिटिव आयन कंसंट्रेशन बढ़ाओगे तो हम ज़्यादा एसिडिक की तरफ जाएँगे, और अगर घटाओगे तो हम बेसिक की तरफ जाएँगे। क्या बेसिक सॉल्यूशन के अंदर एच पॉजिटिव आयन होते हैं? अगर हाँ तो वो बेसिक, अगर हाँ तो क्या ये बेसिक हैं? तो बेसिक के अंदर भी एच पॉजिटिव आयन होते हैं, क्योंकि वैसे तो हम बोलते हैं बेसिक क्या है, ठीक है, बेसिक क्या होता है जो पानी के अंदर ओ एच नेगेटिव आयन दे। अब कह रहा है बेसिक के अंदर भी एच पॉजिटिव आयन होते हैं, लेकिन उनके अंदर जो ओ एच की मात्रा है, मतलब ओ एच नेगेटिव आयन की, वो ज़्यादा होती है, इसीलिए वो बेसिक हो जाते हैं। किस सॉइल कंडीशन में तुम सोचते हो कि फार्मर ट्रीट करेगा सॉइल को अपने फील्ड की क्विक लाइम के साथ? क्विक लाइम होता है सी ए ओ, कैल्शियम ऑक्साइड, या फिर slaked lime C A O H का होल ट्वाइस, या फिर चौक मतलब calcium carbonate C A C O three. तो अगर सॉइल ज़्यादा एसिडिक है, क्योंकि ये जो तीनों चीज़ हमें दे रखी हैं quick lime, slaked lime, chalk, ये बेसिक है। अगर हमारी सॉइल जो है एसिडिक है, मतलब सेवन से कम पीएच वैल्यू है, ठीक है, तो उस केस में हम इन तीनों चीज़ को मिलाएँगे ताकि हमारा जो पीएच वैल्यू है सेवन के आसपास सेटअप हो जाए। कॉमन नेम क्या है C A O C L two का? C A O C L two होता है हमारा ब्लीचिंग पाउडर। सब्सटेंस क्या है जो अगर हम क्लोरीन से रिएक्ट कराएँ, ठीक है, और ब्लीचिंग पाउडर दें, तो हमारा क्या होता है वो सब्सटेंस, वो होता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, जो जिसको क्लोरीन से रिएक्ट कराने पे वो क्या देता है, ब्लीचिंग पाउडर देता है। सोडियम कंपाउंड क्या है जो हार्ड वाटर को सॉफ्ट करने में काम आता है, वो होता है सोडियम कार्बोनेट। सोडियम कार्बोनेट क्या होगा अगर सॉल्यूशन सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट को हीट करेंगे, मतलब N A S C O three को हीट करेंगे, तो N A S C O three क्या है, बेकिंग सोडा है। तो बेकिंग सोडा की बस रिएक्शन लिख देनी है कि जब बेकिंग सोडा को हम हीट करेंगे तो वो टूट जाएगा N A two C O three में, एच टू ओ में और सी ओ टू में, तो सी ओ टू रिलीज़ करता है उस केस में। एक इक्वेशन लिखनी है प्लास्टर ऑफ पेरिस की और वाटर की। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस क्या है हमारा, C A S O four half H two O plus, जब वो रिएक्ट कराएगा डेढ़ वाटर से, डेढ़ वाटर का मतलब three by two H two O, तो वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, C A S O four dot two H two O, मतलब जिप्सम में कन्वर्ट हो जाएगा। तो जब पी ओ पी जो होती है, ठीक है, उसमें पानी मिलाते हैं तो वो एक हार्ड मास बन जाता है, ठीक है। जैसा आपने देखा होगा जब पी ओ पी यूज़ की जाती है, जब किसी की हड्डी वगैरह टूट जाती है तो उसके जैसे पैर की ही टूट गई तो वहाँ पे लगा दिया जाता है और उसमें पहले पानी होता है, फिर वो बाद में क्या बन जाता है, ठोस बन जाता है। एक सॉल्यूशन रेड लिटमस से ब्लू होता है तो उसका पीएच क्या होगा, तो रेड लिटमस से ब्लू वाला कौन सा होता है, हमारा बेस होता है, और इसमें जो बेस है केवल हमें डी वाला दिखाई दे रहा है टेन, ठीक है, तो पीएच वैल्यू टेन होगी।
एक सॉल्यूशन को हम रिएक्ट करते हैं क्रश्ड एग शेल के साथ और वो एक गैस देता है जो लाइम वाटर को मिल्की कर देती है, ठीक है। तो सॉल्यूशन के अंदर क्या है, तो आंसर है हमारा एच सी एल। अब क्योंकि एग शेल के अंदर हमारा कैल्शियम कार्बोनेट होता है, मतलब सी ए सी ओ थ्री, जब वो रिएक्ट करेगा तो हमारी जो एग शेल है उसमें कैल्शियम कार्बोनेट होता है, ठीक है, एक तरह से हो गया मेटल कार्बोनेट, जो जब रिएक्ट कराएगा एच सी एल से, मतलब एसिड से। तो हम पढ़ चुके हैं जब मेटल कार्बोनेट रिएक्ट करता है एसिड से तो वो high C O two gas release करता है। तो इस केस में क्या हो रहा है, C O two gas release हो रही है जो वाटर को मिल्की बना देती है, मतलब लाइम वाटर को मिल्की बना देती है। तो सी ए सी ओ थ्री है, जब वो एसिड से रिएक्ट कराएगा एच सी एल से तो हमें क्या देगा, सी ए सी एल टू मतलब सॉल्ट देगा, प्लस एच टू ओ देगा और सी ओ टू देगा। अब बोल रहा है थर्ड क्वेश्चन में जो दस एम एल है सॉल्यूशन एन ए ओ एच का, वो पूरी तरह से न्यूट्रलाइज होता है किसके द्वारा, आठ M L of H C L के। तो बेस हमारा दस एम एल है और वो किससे न्यूट्रलाइज हो रहा है, आठ एम एल एसिड से। अगर हम बीस एम एल लेंगे एन ए ओ एच का, मतलब दुगना अमाउंट कर दें बेस का, पहले दस एम एल था एन ए ओ एच, अब हो गया बीस, तो अमाउंट ऑफ एच सी एल कितना चाहिए, तो अमाउंट ऑफ एच सी एल भी डबल डबल हो जाएगा, क्योंकि पहले अमाउंट जो है हमारा एच सी एल का वो आठ है, अब कितना हो जाएगा सोलह एम एल, तो इसका आंसर होगा सोलह एम एल। कौन सी तरह की मेडिसिन यूज़ की जाती है इंडाइजेशन को ट्रीट करने में। अब इंडाइजेशन क्या होता है, इंडाइजेशन जो होता है वो होता है अगर हमारे पेट के अंदर ज़्यादा एसिड रिलीज़ होता है तो मेडिसिन जो यूज़ की जाती है इसके लिए एंटासिड की जाती है। एंटासिड क्या होता है हमारा, जब हमारे पेट में ज़्यादा एसिड जम रहा होता है, ठीक है, तो हमें क्या होता है बेस की ज़रूरत होती है, जिस चीज़ को हम एंटासिड बोलते हैं। वर्ड इक्वेशन लिखनी है, dilute H two S O four react with zinc, तो dilute H two S O four plus zinc मतलब dilute sulphuric acid plus zinc क्या देगा, zinc sulphate plus hydrogen gas, ठीक है। ये रिएक्शन हो गई, metal react with acid to form salt and hydrogen gas, chemical वाली है। Dilute hydrochloric acid react with magnesium ribbon, same ये है। Dilute hydrochloric acid plus magnesium, तो क्या देगा, magnesium chloride plus hydrogen gas. Same acid react with metal to form salt and hydrogen gas. Third वाले केस में dilute sulphuric acid react with aluminium, same ये है, ठीक है, इन्होंने लिख भी रखा है इसको। डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड मतलब क्या हो गया, H two S O four react with aluminium, तो क्या देगा, एल्यूमिनियम सल्फेट और हाइड्रोजन गैस को लिबरेट करेगा। वर्ड इक्वेशन में भी लिख सकते हो आप, ठीक है, और उसके बाद बैलेंस भी करनी है इसको। तो डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड क्या हो गया, H two S O four plus aluminium gives A L two S O four का whole thrice plus hydrogen gas, क्योंकि रिएक्शन वही हो गई, acid react with metal to form salt and hydrogen gas, उसको आप सिर्फ बैलेंस करना है। डी वाले पार्ट में क्या है, Dilute H C L react with iron, तो H C L plus iron gives F E C L two plus hydrogen gas. वही रिएक्शन हो गई, acid react with metal to form salt and hydrogen gas. बस आपको करना क्या है, जो चैप्टर वन में आपने बैलेंसिंग सीखी थी उसी की मदद से आपको ये सब करना है। कंपाउंड जैसे अल्कोहल और ग्लूकोज, उसके अंदर हाइड्रोजन होते हैं लेकिन उन्हें एसिड नहीं माना जाता, ठीक है। अभी हमने ऊपर पढ़ा था क्यों, क्योंकि वो एच पॉजिटिव आयन रिलीज़ नहीं करते। तो एक एक्टिविटी बतानी है, ठीक है। तो इस एक्टिविटी के लिए हमें एक डायग्राम देखना पड़ेगा। जैसे एक बीकर ले रखा है इन्होंने, ठीक है। फिर आपने नीचे देखा होगा एक रबड़ की कॉर्क है, क्या है, रबड़ की कॉर्क। फिर आपको दो कील दिखाई दे रहे होंगे, नेल जिस पर लिखा है, ठीक है। एक इस्तेमाल एनोड की तरह हो जाता है, एक कैथोड की तरह इस्तेमाल हो जाता है। अब दोनों कील को वायर से कनेक्ट कर दिया, ठीक है, और उसको बैटरी मतलब वायर दोनों ट्यूब को एक एक दोनों जो कील हैं उनको एक को एनोड मानकर एक को कैथोड मानकर उसको हम बैटरी से कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। जैसे आप देखिए छः वोल्ट बैटरी से कनेक्ट है, ठीक है। और फिर हमने एक बल्ब लगा दिया, फिर एक स्विच ले लिया, ठीक है। उसके बाद क्या करते हैं हम, इसमें एच सी एल मिला देते हैं, dilute H C L solution beaker के अंदर। अब हम क्या कर रहे हैं, अब हम स्विच ऑन जब करेंगे, ठीक है, स्विच ऑन का मतलब जब स्विच को क्लोज करेंगे तो करंट फ्लो होगा, ठीक है। तो एच सी एल वाले केस में क्या होगा, हमारा बल्ब ग्लो कर जाएगा। क्या कर जाएगा, बल्ब ग्लो कर जाएगा। लेकिन अगर हमने जो एच सी एल लिया है इसकी जगह हम क्या लें, जो हमें क्वेश्चन बोल रहा है एल्कोहल और ग्लूकोज लें, ठीक है। अगर जैसे हमने डाइल्यूट एच सी एल लिया है, इसकी जगह अगर हम एल्कोहल और ग्लूकोज लेते, ठीक है, तो उस केस में क्या होता, हमारा बल्ब ग्लो नहीं करता। तो ये प्रूव करता है कि एसिड जो है हमारा, जैसे एच सी एल, वो तो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है, लेकिन जो एल्कोहल और ग्लूकोज हैं वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करते, क्योंकि एसिड क्या होते हैं जो एच पॉजिटिव आयन रिलीज़ करते हैं वाटर के अंदर। लेकिन जो ग्लूकोज और क्या होते हैं हमारे इथेनॉल, इथेनॉल का मतलब सॉरी एल्कोहल्स, हाँ एक ही बात है, तो ये हमारे एच पॉजिटिव आयन रिलीज़ नहीं करते। डिस्टिल वाटर इलेक्ट्रिसिटी क्यों नहीं करता, रेन वाटर करता है। डिस्टिल वाटर होता है प्योर वाटर, क्योंकि डिस्टिल वाटर के अंदर कोई भी आयनिक कंपाउंड नहीं होते, इसलिए। और रेन वाटर के अंदर बहुत सारे कंपाउंड्स होते हैं। रेन वाटर में डिजॉल्व एसिडिक गैस होती है, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड जो एयर से आती है, और वो कार्बोनिक एसिड बनाती है। इसका मतलब कार्बोनिक एसिड है तो उसमें हाइड्रोजन आयन है और कार्बोनेट आयन है, इसलिए एसिड की therefore with the presence of acid, इसलिए एसिड होने की वजह से रेन वाटर इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है। एसिड क्यों नहीं शो करते, एसिडिक बिहेवियर पानी के एब्सेंस में, जब पानी नहीं होगा कि एसिड की डिफाइन ही क्या है, जब पानी से रिएक्ट कराएगा तो एच पॉजिटिव आयन रिलीज करेगा। तो एसिडिक करेक्टर किस लिए, किस वजह से होते हैं, क्योंकि उसमें हाइड्रोजन आयन होते हैं, और हाइड्रोजन आयन कब प्रोड्यूस होते हैं, जब वाटर हो, और इसीलिए वाटर डेफिनेटली यूज़ किया जा, मतलब होना चाहिए।
पाँच सॉल्यूशन है A B C D E A का पीएच वैल्यू है चार बी का है एक सी की है इलेवन डी की है सेवन ई की है नाइन तो न्यूट्रल कौन है? ए पार्ट तो न्यूट्रल होता है सेवन वाला मतलब डी वाला। स्ट्रांगली एल्कलाइन स्ट्रांगली एल्कलाइन मतलब जिसकी पीएच वैल्यू सेवन से बहुत ज़्यादा है, ठीक है? और सबसे ज़्यादा किसकी है? इलेवन की। स्ट्रांगली एसिडिक स्ट्रांगली एसिडिक मतलब जिसकी सेवन से वन की तरफ है मतलब सबसे कम है। तो वो हो गया स्ट्रांगली एसिडिक हमारा वन वाला। वीकली एसिडिक वीकली एसिडिक क्या हो गया? सेवन से कम और वन से ज़्यादा वाली मतलब फोर वाला। और वीकली अल्कलाइन कौन हो गया? सेवन से ज़्यादा लेकिन इलेवन से कम वाली मतलब नाइन वाली। फिर उसको क्या करना है? हमें इंक्रीजिंग ऑर्डर में लगा देना है। छोटे से बड़ा। जो इक्वल लेंथ है मैग्नीशियम रिबन की, वो ली गई है टेस्ट ट्यूब ए में और बी में। ठीक है, दो टेस्ट ट्यूब ली गई है हमने, एक ए और एक बी दोनों में हमने मैग्नीशियम ले लिया। क्या ले लिया? मैग्नीशियम ले लिया। फर्स्ट टेस्ट ट्यूब में हमने हाइड्रोक्लोरिक एसिड डाला और दूसरी टेस्ट ट्यूब में हमने एसिटिक एसिड डाला। तो कह रहा है अमाउंट और कंसंट्रेशन जो ली गई है दोनों एसिड की सेम ली गई है। कितना है और उसकी मात्रा सेम लगी है। तो किस टेस्ट ट्यूब में फिजिंग बहुत तेज़ी से होगी और क्यों? तो जो स्ट्रॉन्ग एसिड होता, होगा उसमें फिजिंग तेज़ होगी। तो हमें पता है जो एच है वो हमारा स्ट्रॉन्ग एसिड है और C S three C double H है वो हमारा वीक एसिड है। तो फिजिंग किसमें होगी? एच सी एल में होगी। और फिजिंग क्यों होती है? क्योंकि जब हमारी हाइड्रोजन गैस रिलीज़ होती है, ठीक है? क्योंकि हमें पता है एसिड जब मेटल से रिएक्ट कराएगा, एसिड है हमारा जैसे एच सी एल, मेटल क्या है हमारा? मैग्नीशियम, तो वो हाइड्रोजन गैस रिलीज़ करता है। तो H C L strong acid है तो ज़्यादा हाइड्रोजन गैस रिलीज़ होगी, इसलिए फिजिंग ज़्यादा होगी किसमें? टेस्ट ट्यूब ए में। फ्रेश मिल्क का पीएच है सिक्स, तो किस तरह पीएच जो है चेंज होगा जब उसे तुम किसमें कन्वर्ट करोगे? कर्ड में। तो फ्रेश मिल्क का पीएच क्या है हमारा, क्या होगा? आ, जब फ्रेश मिल्क जो है वो दही में कन्वर्ट होगा, ठीक है, तो वो क्या होगा, वो किसकी वजह से होता है? वो होता है लैक्टिक एसिड की वजह से। और लैक्टिक एसिड का मतलब है कि पहले तो पीएच सिक्स था, एक एसिड और रिलीज़ हो गया, मतलब एक एसिड और आ गया लैक्टिक एसिड। अब लैक्टिक एसिड आने की वजह से उसकी पीएच वैल्यू और घट जाएगी, ठीक है ना, तो सिक्स से भी कम हो जाएगी। अब एक मिल्कमैन है जो small amount of baking soda मिलाता है फ्रेश मिल्क में, ठीक है, तो हमें पता है फ्रेश मिल्क का पीएच होता है सिक्स। तो अब ये बोल, अब जैसे बेकिंग सोडा है वो क्या होता है? बेस होता है। तो पहला क्वेश्चन है कि हम क्यों शिफ्ट कर रहे हैं फ्रेश मिल्क के पीएच को सिक्स से एल्कलाइन की तरफ थोड़ा सा, तो वो शिफ्ट कर रहा है जो मिल्क मैन है फ्रेश मिल्क का पीएच सिक्स से स्लाइटली एल्कलाइन की तरफ, ताकि वो मिल्क को बचा सके सोर होने से, मतलब खट्टा होने से, क्योंकि इसमें लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस हो जाता है।
अब सेकंड पार्ट है इसका, why does the milk take a long time to set as curd. दूध को क्यों समय लगता है दही बनने में? तो मिल्क जो है उसे समय लगता है दही बनने में क्योंकि जो लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस होता है सबसे पहले वो न्यूट्रलाइज करता है पीएच को। क्या करता है? पीएच को न्यूट्रलाइज करता है। उसके बाद पीएच जो है वो घट के कर्ड का बनता है, मतलब घट के कर्ड जितना हो जाता है। अब पीओपी को स्टोर किया जाता है मॉइस्चर प्रूफ कंटेनर में, क्योंकि हमने रिएक्शन पढ़ी है, जो पीओपी है हमारी C S O four half H two होती है, वो वाटर से रिएक्ट करा के, मतलब three by two H two O से रिएक्ट करा के क्या बनाती है? जिप्सम बनाती है, मतलब C S O four dot two H two O बनाती है, जो कि हार्ड मास होता है। इसलिए अगर हमें सपोज़ करो कि हमें किसी को, कोई किसी की हड्डी ही नहीं टूटी, ठीक है, और हम उस पीओपी को ऐसे खुले में रख देते हैं तो वो क्या होगा, वो हार्ड मास में बन जाएगा, तो वो तो हमारे लिए बेकार हो गया, ठीक है ना। फिर उसे दोबारा से हीट करके जिप्सम को फिर दोबारा हमें पीओपी बनाना पड़ेगा, तो हमारी क्या खर्च होगी, हीट एनर्जी खर्च होगी। इसलिए उसे हम ऐसे कंटेनर में रखते हैं जो मॉइस्चर प्रूफ हो, जो पानी से ही रिएक्ट ना कराए और वो क्या रहे, लिक्विड फॉर्म में ही रहे। न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन क्या होती है? न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन सिंपल सी है कि एसिड जो है बेस से रिएक्ट करा के सॉल्ट और वाटर देता है। तो कोई भी दो एग्जांपल लिखने हैं, जैसे एस सी एल हमारा रिएक्ट कराएगा एन ओ एस से, तो देगा N A C L plus H two O, ये पहला रिएक्शन हो गई। H C L hydrochloric acid है, N A O S sodium hydroxide है, एन ए सी एल क्या है हमारा सॉल्ट है और एच टू ओ पानी है। ऐसी एक रिएक्शन और है H two C O three मतलब carbonic acid, M G O H के होल ट्वाइस से रिएक्ट कराती है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड से क्या देती है, M G C O three और वाटर देती है। अब दो यूज़ बताने हैं, वॉशिंग सोडा का और बेकिंग सोडा का। वॉशिंग सोडा क्या है? वॉशिंग सोडा का पहला पॉइंट है ये इस्तेमाल किया जाता है इलेक्ट्रोलाइट की तरह, और बेकिंग सोडा को इस्तेमाल किया जाता है गार्डन सॉइल के लिए, मतलब यूज़ किया जाता है टेस्ट करने के लिए गार्डन सॉइल एसिडिटी के लिए। अगर बबल्स डेवलप होते हैं सॉइल के अंदर, ठीक है, तो सॉइल क्या होती है, बहुत ज़्यादा एसिडिक होती है, तो बेकिंग सोडा को सॉइल में डालो, ठीक है, अगर उसमें बबल्स प्रोड्यूस हो रहे हैं तो सॉइल क्या है, बहुत ज़्यादा एसिडिक है। तो इस तरह से एसिडिक करेक्टर को शो करने के लिए, देखा देखने के लिए काम किया जाता है सॉइल के। और वॉशिंग सोडा में डोमेस्टिकली यूज़ किया जाता है वाटर सॉफ्टनर की तरह लॉन्ड्री में। और बेकिंग सोडा में क्या है, अगर यूज़ किया जाएगा वॉशिंग कार के लिए तो उसमें क्या है, वो रिमूव कर देगा डेड बग बॉडीज़ को बिना डैमेज करे पेंट को, जो कलर होता है पेंट का कार के। Thank you.